हेलो फ्रेंट्स इस वीडियो में बात करेंगे गोल लीफ लेक्टोस्कोप के बारे में गोल लीफ लेक्टोस्कोप क्या होता है और इसकी वर्किंग क्या है ठीक है तो सबसे पहले गोल लेक्टोस्कोप क्या है तो यह कैसा अपेटरस है जिससे हम क्या कर सकते हैं चार्ड को डेटेक्ट कर सकते हैं तो अगर आप डाइग्राम में देखो तो यह कुछ गोल लिफ लेक्टोस्कोप हो जाएगा कि इसमें देखो इक गलास विंडवं यौ यह पूरी और इसके अंदर यहाँ पर एक मैटल नॉब है और मैटल रॉड एसमें और यह मैटल रॉड नीचे जा रही है और अंदर इसके क्या है दो गोल लीफ लगे वह है अब क्या होगा अगर मैं क्या करता हूं किसी कोई ही चार्ज बोडी जैसे कि चार्ड रौड है जैसे कि प HARRIS मी्टल रॉड में ले की आता हूं जिते हैं तो हमें पता है जो चार्ज बोड़ TON यह Metal Rod, Metal Rod is a Conducting Body, ठीक है Conductor है Metal Rod, तो Metal Rod से क्या होगा हो, पूरा पूरा चार्ज, Positive Charge है, ट्रांसपर होके कहां चला जाएगा, Conduct होके, इन Gold Leaf में चला जाएगा, और Gold Leaf में चला जाएगा, अब Gold Leaf कुछ ऐसे, जैसे यहां भी दिख रहा है, यह Gold Leaf कुछ ऐसे, अब यह दोनों Gold Leaf में Same Charge आ गया, ठीक है, तो हमें पता है, Like Chargers Repel Each Other, तो एक दूसरे को Repel करेंगे, किस Degree हमने ट्रांसपर किया था, अगर हमने जो भी Body थी जिस पर हमने टच कर आया, उसमें ज़्यादा चार्ज था, ज़्यादा अमांट में चार्ज था, उसका Magneaut ज़्यादा था, तो क्या होगा, इनका यह ज़्यादा ओपन होगा, बट अगर Charges की Degree कम थी, उनका Magneaut कम था, तो यह कममांट में इनमें ओपनिंग होगा, यह दोसरों सपरिशन में कम होगा, ठेक है, तो देखते समें क्या है, तो a simple apparatus to detect charge on a body is the gold leaf electroscope, it consists of a vertical metal rod housed in a box with two thin leaves attached to its bottom and when a charge object touches the metal knob at the end of the rod, charges flow onto the leaves and they diverge the degree of divergence is an indicator amount of charge, जी मैंने आपको explain क्या भी